नमस्कार मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आप सब तीथियों में एकादशी और सभी मासों में कार्थिक मास को ही अपना प्रियक्यों कहते हैं। इसका कारण बताईए। भगवान श्रुकृष्ण ने कहा। ही भामिनी तुमने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। मैं तुम्हें इसका उत्तर देता हूँ ध्यान पुर्वक सुनो। इस प्रकार एक बार महराज बेन की पुत्र राजा प्रिथु ने प्रश्न की उत्तर में दिवर्शी नारत से प्रश्न किया था। और जिसका उत्तर देते हुए नारत जी ने उसे कार्थिक मास की महिमा बताते हुए कहा। ही राजन एक समय शंक नाम का एक राक्षस बहुत बलवान एवं अत्याचारी हो गया था। उसके अत्याचारों से तीनों लोक में तरह तरह ही मच गई। उस शंक खासूर ने स्वर्ग में निवास करने वाले देवताओं पर विजय प्राप्त कर इंदरादी देवताओं एवं लोक पालों के अधिकारों को छीन लिया। उस से भैभीत होकर समस्त देवताओं अपने परिवार के सदस्यों के साथ सुमेर परवत की गुफाओं में बहुत दिनों तक छीपे रहे। ततपस चात्वे निश्चिंत होकर सुमेर परवत की गुफाओं में ही रहने लगे। उधर जब शंखा सुर को इस बात का पता चला की देवता आनंद परवक सुमेर परवत की गुफाओं में निवास कर रहे हैं। तो उसने सोचा की ऐसी कोई दिब्य शक्ती अवश्य है जिसके प्रवाव से अधिकार ही निया देवता अभी भी बलवान है। सोचते वह इस निड़े पर पहुँचा की वेद मंत्रों के बल की काड़ ही देवता बलवान हो रहे हैं। यदे इनसे वेद छीन लिए जाए तो वे बलहीन हो जाएंगे। ऐसा विचार कर शंखा सुर ब्रह्मा जी के सत्य लोग से सिग्रही वेदों को हर लाया। उसके द्वारा ले जाये जाते हुए भैसे, उसके चंगुल से निकल भागे और जल में समागे। शंखा सुर ने वेद मंत्रों तथा बीज मंत्रों को ढूंडते हुए सागर में प्रवेश किया, परन्तु न तो उसको वेद मंत्र मिले और ना ही बीज मंत्र। जब शंखा सुर सागर से निराश होकर वापिस लोटा तो उस समय ब्रह्माजी पूजा की समगरी लेकर सभी देवताओं के साथ भगवान विश्णु की शरण में पहुँचे और भगवान को गहरी निद्रा से जगाने के लिए गाने बजाने लगे और धूप गंध आधी से बारम बार उनका पूजन करने लगे धूप दीप नवेद्य आधी अर्पित किये जाने पर भगवान की निद्रा टूटी और वह देवताओं सहित ब्रह्माजी को अपना पूजन करते हुए देखकर बहुत प्रसन हुए तथा कहने लगे मैं आप लोगों के इस किर्तन एवं मंगला चरण से बहुत प्रसन हूँ आप अपना अभिष्ट वर्दान मांगिए मैं अवश्य प्रदान करूँगा जो मनोशे अस्विन शुकल की एक आदसी से देवत थाने कादसी तक ब्रह्मोहुर्त में उठकर मेरी पूजा करेंगे उन्हें तुम्हारी ही भाती मेरे प्रसन होने के कर सुख की प्राप्ती होगी आप लोग जो पाद्य अर्ग आचमन और जल आदिसमगरी मेरे लिए लाए हैं वे अनन्त गुडो वाली होकर आपका कल्यान करेंगी शंखा सुर द्वारा हारे गए संपुड वेद जल में इस्थित है मैं सागर पुत्र संखा सुर का वद करके उन्वेदों को अभी लाए देता हूँ आज से मंत्र भीज और वेद सहित में प्रती वर्ष कार्थिक मास में जल में विस्राम किया करूँगा अब मैं मत्स कारूप धारण करके जल में जाता हूँ तुम सब देवता भी मुनिश्वरों सहित मेरे साथ जल में आओ इस कार्थिक मास में जो स्रेष्ट मन से प्राता काल असनान करते हैं वे सब यग्य के अभिवरित असनान द्वारा भली भाती नहा लेते हैं हे देवेंद्रकार्तिक मास में व्रत करने वाले को सब प्रकार से धान पुत्र पुत्र यादि देते रहना और उनकी सभी अपत्तियों से रक्षा करना है धन पत्कुवेर मेरी आग्या की अनुसारतों उनके धन्धानी की वृधी करना क्योंकि इस प्रकार का आचरण करने वाला मनुश्य मेरा रूप धारण करके जीवन मुक्त हो जाता है जो मनुश्य जन्म से लेकर मृत्यो पर्यंत विधी पुर्वक इस उत्तम व्रत को करता है वा आप लोगों का भी पुजनिय है कार्तिक शुकल पक्ष की एक आदसी तिथी को तुम लोगों ने मुझे जगाया है इसलिए या तिथी मेरे लिए अत्यंत प्रत्रीति दाइनी और माननी है इस देवताओं या दोनो व्रत नियम पुर्वक करने से मनुश्य मेरा सानित्य प्राप्त कर लेते हैं इन व्रतो को करने से जो फल मिलता है वा अन्य किसी व्रत से नहीं मिलता अतप रताइक मनुश्य को सुखी और निरोग रहने के लिए कार्तिक महात्मे और एकादसी की कथा सुनते हुए उपयुक्त नियमों का पालन करना चाहिए जो मनुश्य कार्तिक मास में तुलसी जी की जड़ के समेप श्री हरी का पूजन करता है वह इस लोक में संपूड भोगों का उपभोग करके अंत में बैकुंठ धाम को जाता है कार्तिक मास कथा का चौथा अध्याए नारज जी बोले ऐसा का विश्नु भगवान मत से रुप धारड कर विंदेवासनी कश्य प्रिशी के अंजली में पहुँच गये तब उन रिशी ने दया करके उस मचली को अपने कमंडल में रख लिया जब वा कमंडल में न अट सका तो कुवे में डाल दिया और जब उसमें भी न समाया तब तलाब में और जब तलाब में भी नहीं अटा तब फिर समुद्र में डाल दिया तदंतर उस नारायन रुपी मत से ने शंखा सुर को मार डाला और उस शंख को हाथ में लेकर विश्णु भगवान बदरी कारण्य चले गए उन्होंने वहाँ सब मुनियों को बुला कर या आग्या दी श्री विश्णु भगवान बोले जल की भीतर वेद भिखर गए हैं उनको तुम ढूंडो बहुत शिगर रहस्य समेथ वेदों को जल के मध्य से बाहर लाओ तब तक मैं देवताओं समेथ प्रयाग में ठहरा हूँ नारत बोले तदंतर तपो बल्युक्त सब मुनिस्वरों द्वारा बीज और यग्य मंत्रों सहिट सब वेद जल सिवाव निकाले गए उसमें जितना भाग जिसने पाया उतना उसके नाम से प्रसिद हुआ है राजन्त तब से उन भाग का वही रिसी हुआ उसके बाद सभी मुनिस्वरों प्रयाक गए और पाये गए वेदों को विधाता सहिट भगवान को दे दिया संपुन वेदों को पाकर ब्रह्मा ने अनन्द युक्त ही रिसी गड़ों के साथ अश्व में गिया गि किया यगे के अंत में देवता गंधर वयक्ष सर्प और गुखा ये सब भूमे में दंडवत प्रडाम कर प्रार्थना करने लगे देवता बोले हे देव के देव स्वामिन हमारी प्रार्थना सुनिये या हमारे अनन्द का समय है आप वर देने वाले हैं इससे है महराज आग के प्रसाद से या अस्थान अर्थात प्रयाग प्रिथ्वी में अति श्रिष्ठ पुर्ण्य को बढ़ाने वाला और भक्ती मुक्ती देने वाला माना जाएगा या काल का भी महापवित्र ब्रह्मात्या आधिकुन्रवित करने वाला और दान को अक्षय करने वाला हो या वर हमको आप देजिए विष्णुजी बोले हे देवताओं जो तुमने कहा वही मेरा भी सम्मत है तथास्त अर्थात मैंने तुमको मनवांचित वर दे दिया ब्रह्म छेत्र के नाम से प्रसिधिया अस्थान सबको सुलब होगा सुरे वंच में उत्पन राजा भागिरत यहां गंगा लाएंगे वा गंगा यहां सुरे की कन्या कालिंदी अर्थात यमुना जी के साथ सहयोग को प्राप्त होंगी यहां ब्रह्मादी तुम सब देवता मेरे पास वास करो या तिर्थ राज के नाम से प्रसिध होगा इस छेत्र में किया हुआ दान तप, व्रत, होम, जप और पूजा आधिक्रियाएं अनंत फल देने वाली होंगी और मेरी समीपता प्रदान करने वाली होंगी अनेक जन्मों के लिए ब्रह्म, हत्या, आधिपाप इस तिर्थ के दर्शन से ततकाल नश्ठ हो जाएंगे जो धीर पूरुष मेरी सानिद्य अर्थात मेरे समीप देश छोड़ेंगे तो फिर जन्म नहीं लेने वाले वे मनुश्य मेरे शरीर में प्रवेश करेंगे अर्थात मुक्ती पाएंगे जो यहां अपने पितरों के निमित स्राद करेंगे उनके सब पितरगड मेरी सारूपता को प्राप्त होंगे यह समय भी मनुश्यों को महापुन्य फल देने वाला होगा और मकर की सुरे आने पर स्नान करने वाले पुरुशों के पापों का नाश होगा माग मास में मकर के सुर्य आने पर प्राता काल असनान करने वाले मनुश्य के दर्शन से ही पाप ऐसे दूर हो जाएंगे जैसे सुर्य से अंधकार दूर हो जाता है माग में मकर की आने पर स्नान करने वाले को मैं सालोग के समिप्य और सारुप्य ये तीनों प्रकार की मुक्ति क्रम से देता हूँ है मुनिश्वर तुम सब मेरी वचन सुनो सरोब्यापी में बद्रीवन में सदा रहता हूँ अन्यस्थानों में सो वर्स जब करने से जो फल प्राप्त होता है वह तुम्हें वहाँ एक दिन में सदा प्राप्त होगा जो श्रेष्ट उस अस्थान का दर्शन करते हैं वी जीवन मुक्त हैं और कभी उनमें पाप नहीं रहता सूत जी बोले हे देव के देव श्री भगवान देवताओं में ऐसा करकर ब्रह्म समेत वही अंतल ध्यान हो गए और इंद्रादी सब देवता भी अपने अंशों से वहां इस्थित होकर अंतल ध्यान हो गए जो उत्तम प्राड़ी शुद्ध चीत हो इस कथा को सुनेंगे या सुनाएंगे वह तिर्थ रजप्रयाग और बद्रीवन में जाने से जो फल मिलता है उसे पाएंगे बोलो जैशिमन नाराय अगर आपको मेरी यह कथा अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट में जैशिमन नाराय चैनल